मध्य प्रदेश के बढ़वानी में रात को तेज आंधी और बारिच में बढ़वानी नगर के बलाई मोले वाड़क नंबर 24 में मकान तूटने और पत्रे की छद गिरने से कालूराम गोयल की मोत हो गई कालूराम देर रात को घर पे आया था इसे कारण उसके बच्चे नानी के यहां चले गए थे जिसके कारण हादसे का शिकार होने से बज गए कालूराम गोयल आवासिय पट्टे के लिए आवेदन बहुत बार दे चुका था पर उसे पट्टा नहीं मिल पाया सरकारी योजनाय जमीनी धरातल पर आज भी जरूरत मन लोगों तक नहीं पहुच पा रही है इसे का उधारन है यह मोत आज कच्चा मकान होने के कारण जान गवाना पड़ी वही शहर में कई जरजर मकान है अगर अगर नगर पालिका शहर के जरजर मकानों को नहीं तोड़ तो और भी बड़े हाद से शहर में हो सकते हैं बढ़वानी से अतुल कुमावत के रिपो क्या है यह कल में पापा बजाने गए थे तो पापा आया निते रस्ता देख देख क्या में वह सो गए सामने पापा आया खानाखा की सो गए पर एकदम से बारिस आई तो पपा के उ इसके फिलावेजन दिये आवास होजना के लिए दिये थे फोट बार पर कई नहीं हुआ आपका राकेश मक्वाने वाट 24 फारसत क्या हुआ में यह मकान दिरा रात को बारी स्तेज होने से मकान दस गया और उपर से पंके गीरे मकान दसने से करंट लगने से कालूराम किता पुनिया की डेट होगी तो इनको अंद्रा आवास में इसलिए लाम मिला इनको को इन्होंने एक दो साल से आवेदन भी कर रहे थे पट्टों के लिए पर आज तक इनका पट्टा नहीं में बना और इसी कारण से इनको आवास योजना का लाम नहीं मिल पाया पट्टा नही पट्टे नहीं बने दो तीन साल से दवड भी रहे है सर्वे भी हो गया उसके बावजुद भी मजदू लोगों को पट्टे नियावां टिक कर रहे है